Students welcome to mech online lectures. आप देख रहे हो basic thermodynamics lecture number 19। मैं हूं आपके साथ ak saini. तो चलिए आज लेकर चलता हूं आपको मैं इस लेक्चर में तीसरी थर्मोडायनामिक प्रोसेस के ऊपर, जिसका नाम है Constant Temperature process, जिसको Isothermal प्रोसेस भी हम बोल सकते हैं। ध्यान दीजिए, पिछले लेक्चर नंबर 18 में कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस डिस्कस हो चुकी है और उससे पिछले लेक्चर में लेक्चर नंबर 17 में कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस डिस्कस हो चुकी है। क्लोज्ड सिस्टम के रेफरेंस में हम इन प्रोसेसेस को डिस्कस कर रहे हैं और work transfer को भी हम देख रहे हैं। कहां मिलेंगे वो सारे लेक्चर्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेंगे, वहां जाइए, पूरे कोर्स की प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी, साथ में दूसरे कोर्सेज की प्लेलिस्ट भी आपको मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। इस प्रोसेस को समझने के लिए हमने फिर से हेल्प ली है प्रेशर वॉल्यूम थर्मोडायनामिक चार्ट की, जिसके ऊपर हम सिस्टम की किसी एक टाइम के ऊपर एक स्टेट को रिप्रेजेंट कर देते हैं। तो ये रही सपोज किसी एक टाइम के ऊपर सिस्टम की थर्मोडायनामिक स्टेट, जिसको हम कह देते हैं सिस्टम स्टेट 1, ठीक है, इनिशियल स्टेट। और थोड़ी देर के बाद सिस्टम की स्टेट चेंज हो गई और जिस स्टेट को हमने नाम दिया सपोज स्टेट 2। जब सिस्टम स्टेट 1 के ऊपर था तब उसका कुछ प्रेशर होगा जिसको हम कह देते हैं प्रेशर P1, और उस टाइम पर उसका जो भी वॉल्यूम बनता है उसको हम कह देते हैं V1। अब उसके ऊपर कोई प्रोसेस एक्ट की, थर्मोडायनामिक प्रोसेस एक्ट की, जिसकी वजह से उसकी स्टेट चेंज हुई है और वो स्टेट 2 पर पहुंचा है और वहां पर उसका प्रेशर चेंज हो चुका है। P1 था पहले, अब हो गया P2, और वॉल्यूम भी अब चेंज हो चुका है, पहले था वॉल्यूम V1 जबकि अब हो चुका है वॉल्यूम V2। तो इस तरह से स्टेट चेंज हो चुकी है, पैरामीटर सिस्टम के चेंज हो चुके हैं। और ये सारा कुछ किस वजह से हुआ? ये सारा कुछ हुआ सिर्फ एक कारण की वजह से, और वो क्या था कि सिस्टम के ऊपर कोई थर्मोडायनामिक प्रोसेस एक्ट की है, ठीक है। और इस केस में हम कौन सी प्रोसेस को ले रहे हैं? इस केस में हम डिस्कस कर रहे हैं Constant Temperature process. इसका मतलब है सिस्टम के ऊपर एक ऐसी प्रोसेस एक्ट की जिस प्रोसेस के कारण सिस्टम की स्टेट तो डेफिनेटली चेंज हुई है, 1 से 2, प्रेशर चेंज हो गया P1 से P2 और वॉल्यूम चेंज हो गया V1 से V2, लेकिन टेम्परेचर चेंज नहीं हुआ, टेम्परेचर पहले जितना ही रहा। कहने का मतलब अगर T1 पहले टेम्परेचर था और फाइनल टेम्परेचर की आप बात कर रहे हो T2, then T2 is equal to T1। और इतना ही नहीं, जब वो प्रोसेस चलती गई तो इंटरमीडिएट जो बीच की स्टेट्स थी उन सभी स्टेट्स में भी टेम्परेचर एक जैसा ही रहा, टेम्परेचर में कोई चेंज आया ही नहीं पूरी प्रोसेस के दौरान, ठीक है। लेकिन यहां पर आपके पास चार्ट है प्रेशर और वॉल्यूम का, थर्मोडायनामिक चार्ट P versus V, तो यहां पर टेम्परेचर आपको नजर नहीं आ रहा, बट इसके पीछे क्या हो रहा है, प्रोसेस के पीछे हो रहा है कि टेम्परेचर सिस्टम का एक जैसा रह रहा है, उसमें कोई चेंज नहीं आ रहा, प्रेशर हिल रहा है, वॉल्यूम हिल रहा है, बट टेम्परेचर नहीं हिल रहा, ठीक है। ये मतलब है Constant Temperature process, जिसको Isothermal प्रोसेस भी हम बोलेंगे। अब देखते हैं वो प्रोसेस कैसे हुई होगी। तो वो प्रोसेस कुछ इस तरह से हुई होगी, ठीक है। हम ले लेते हैं कुछ इस तरह से, एक्सपेंशन की प्रोसेस है मान लो वो, the process is of expansion. Expansion का मतलब है वॉल्यूम बढ़ रहा है। देखो यहां से पहले वॉल्यूम V1 था इतना, अब वॉल्यूम बढ़ के इतना हो गया V2, और प्रेशर ड्रॉप हुआ है, पहले इतना प्रेशर था P1, अब प्रेशर रह गया इतना P2, तो प्रेशर में कमी आई है और सिस्टम के वॉल्यूम में एक्सपेंशन देखी गई, ठीक है। तो हमने इस तरह का एग्जांपल लिया है, इससे उल्टा भी हो सकता है कि कंप्रेशन होती, वॉल्यूम कम होता और प्रेशर बढ़ जाता, ये भी हो सकता है। लेकिन कुछ भी हो, लेकिन टेम्परेचर कांस्टेंट रहेगा, टेम्परेचर सिस्टम का चेंज नहीं करेगा, ये कंडीशन है। तो ध्यान दीजिए कुछ इस तरह से प्रोसेस हो सकती है, ठीक है। हमने एक रैंडमली ऐसे प्रोसेस आपको दिखा दी। तो इस प्रोसेस के ऊपर हमने लिख दिया T is equal to C, ये आपको क्या बता रहा है, T stands for temperature, ठीक है, एंड C यहां पर बता रहा है कि कांस्टेंट। इसका मतलब जब ये प्रोसेस 1 से 2 इस तरह चली तो इस पूरी प्रोसेस के ऊपर T constant रहा, टेम्परेचर कांस्टेंट रहा, ठीक है, ये वो चीज रिफ्लेक्ट होती है यहां से, ठीक है, और प्रोसेस 1 से 2 पहुंच गई। चलिए अब हम बात करते हैं non flow work transfer during this process 1 to 2, यानी जब ये प्रोसेस हुई 1 से 2 तक, तो उस प्रोसेस में सिस्टम से सराउंडिंग में या सराउंडिंग से सिस्टम में कितना ओवरऑल work transfer हुआ उस प्रोसेस के दौरान, ठीक है। और सिस्टम कौन सा हम ले रहे हैं, क्लोज्ड सिस्टम ले रहे हैं, ओपन सिस्टम की चर्चा हम नहीं कर रहे अभी, आपको पता है पिछले लेक्चर्स आप देखिए, ठीक है। तो closed system work transfer, जिसको non flow work transfer भी आप कह सकते हो, तो उसमें work transfer कितना हुआ इस प्रोसेस में, उसको हमने लिख दिया W12, ठीक है। और ये फॉर्मूला आपको पता है, this is PdV its integration, ठीक है जी। इंटीग्रेशन कर दीजिए PdV की, वो आपको क्लोज सिस्टम work transfer देता है, ये मैंने आपको पहले समझाया था, लेक्चर्स देख लीजिए। और ये प्रोसेस 1 से 2 हुई है, तो यहां पर हम लिमिट्स डाल सकते हैं 1 से 2 तक, ठीक है। और क्योंकि इंटीग्रेशन है with respect to V volume, तो वॉल्यूम 1 से 2 कैसे कैसे चेंज हुआ, वॉल्यूम चेंज हुआ V1 से V2, तो आप यहां पर 1 से 2 लिख दीजिए या डायरेक्ट लिख दीजिए आप V1 से V2, ठीक है जी। अच्छा अब सुनिए ध्यान से, यहां पर हमने ये फॉर्मूला तो लिख दिया क्योंकि इसकी नॉलेज हमें है, पिछले लेक्चर्स में मैंने आपको समझा दिया, लेकिन यहां पर केस कौन सा है, कांस्टेंट टेम्परेचर प्रोसेस का। पिछला जो हमने केस देखा था पिछले लेक्चर में कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस थी, तो वहां प्रेशर कांस्टेंट था, इसलिए हम P को उठा के इंटीग्रल साइन से बाहर ले आए क्योंकि P constant था पूरी प्रोसेस में। उससे पिछले वाला जो केस था उसमें हमने देखा था कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस में, यानी पूरी प्रोसेस के दौरान वॉल्यूम कांस्टेंट रह रहा था, और अगर वॉल्यूम में कोई चेंज नहीं आ रहा था तो dV change in volume वो कितना हुआ, जीरो, तो वहां पे भी इंटीग्रेशन सॉल्व करना बड़ा आसान था। लेकिन यहां पर क्या है, ना तो P constant है ना V constant है, ठीक है जी। यहां पर इनफैक्ट P जो है वो वेरी कर रहा है, देखो P लगातार चेंज कर रहा है, ध्यान से देखिए प्रेशर P1 से P2 change हुआ है पूरी प्रोसेस में और ग्रेजुअली लगातार चेंज करता चला जा रहा है जैसे जैसे V change करता चला जा रहा है। कहने का मतलब क्या है, P is a function of V, यानी कि P depends upon V, ठीक है। हर अलग अलग V के लिए P की वैल्यू अलग अलग होगी, इस प्रोसेस से आपको पता चल जाएगा P is a function of V।
ठीक है। तो हम इस P को फिर कैसे सॉल्व करें इंटीग्रेशन में, उसके लिए अब हम क्या करते हैं, हम मान लेते हैं कि हमारा जो सिस्टम है, जैसे मैंने आपको बताया था कि सपोज गैस ही है किसी चैम्बर में, ठीक है, पिस्टन सिलेंडर अरेंजमेंट में गैस इनक्लोज्ड है, तो वो गैस कौन सी है, हम मान लेते हैं आइडियल गैस है, ठीक है। आइडियल गैस तो आपने सुना होगा, आइडियल गैस, रियल गैस, ठीक है। हम आइडियल गैस लेकर सॉल्व करते हैं अपनी प्रॉब्लम्स को, क्योंकि आइडियल गैस से ही हमारी प्रॉब्लम आसान हो पाएगी, अदरवाइज कॉम्प्लेक्सिटीज बहुत बढ़ जाएंगी। तो यहां समझाने के लिए मैं आपको आइडियल गैस लेकर ही चलता हूं। जैसे हम एयर की भी अगर बात करें, एयर कंप्रेसर जैसे आपके पास है, तो एयर को हम अज्यूम कर सकते हैं कि it is more or less an ideal gas. Okay, तो अब देखिए फॉर एन आइडियल गैस हमें पता है PV is equal to MRT, ऐसा कुछ रिलेशन होता है ना, आपने स्कूलिंग में भी जरूर पढ़ा है, PV is equal to MRT। ये क्या है, इसको हम कहते हैं ideal gas equation. Ideal gas equation होती है PV is equal to MRT, where P is the pressure of the gas, V is the volume of the gas, M क्या है, मास ऑफ the gas, जितना भी आपने मास केजी में लिया है सिस्टम का, ठीक है, और R क्या है, गैस कांस्टेंट है, इसको कहते हैं कैरेक्टरिस्टिक गैस कांस्टेंट। गैस के हिसाब से R की वैल्यू चेंज होती चली जा रही है, तो हर गैस का R अलग अलग है, और T क्या है, टेम्परेचर ऑफ the gas, ठीक है। ये क्वेश्चन तो आप जानते हो अच्छे से, ओके। अच्छा, यहां पर देखो ध्यान से, क्योंकि हमारे पास जो प्रोसेस हुई है कांस्टेंट टेम्परेचर की प्रोसेस हुई है। आपने क्या किया था, सिलेंडर में एक गैस ली, ठीक है जी, कोई एक पर्टिकुलर गैस ली, उसका कुछ मास होगा, और सिस्टम हम ऑलरेडी कौन सा ले रहे हैं, नॉन फ्लो सिस्टम ले रहे हैं। नॉन फ्लो का मतलब क्लोज्ड सिस्टम, और क्लोज सिस्टम का मतलब क्या है कि कोई मास सिस्टम से सराउंडिंग में या सराउंडिंग से सिस्टम में अब नहीं जाएगा। इसका मतलब है, ध्यान से सुनो, जो मास हमने सिस्टम में ले लिया बस उतना ही मास रहा ना, तो मास तो कांस्टेंट हो गया पूरी प्रोसेस के लिए। जितना मास यहां पर था, यहां पहुंचते पहुंचते भी मास उतना ही रहा, मास में कोई चेंज नहीं, so mass is constant. And R मैंने पहले ही बता दिया गैस कांस्टेंट है, जो गैस यहां पर थी सिस्टम में वही गैस तो आगे चली ना, स्टेट 2 पर पहुंची है, इसका मतलब वो गैस भी चेंज नहीं हुई, गैस वही रही, तो गैस का कांस्टेंट जो है कैरेक्टरिस्टिक गैस कांस्टेंट, ये भी फिर हमारी प्रोसेस के लिए कांस्टेंट हो गया। और बचता है टी, टी है टेम्परेचर। अब जैसे जैसे प्रोसेस यहां से आगे बढ़ी और यहां तक पहुंची, तो टी तो ऑलरेडी हमने कहा कि कांस्टेंट ही था, हमारी प्रोसेस ही कुछ ऐसे चली कि टेम्परेचर कांस्टेंट रहा, इसका मतलब है एम कांस्टेंट, are constant और टी भी कांस्टेंट, तो सारी चीजें आपके पास कांस्टेंट हैं इस केस में, ठीक है जी, ऑल these are constant. ध्यान दीजिए, तो हम कांस्टेंट को लिख देते हैं सपोज कैपिटल के, ठीक है जी। तो इसका मतलब है इस प्रोसेस के लिए, इस सिस्टम के लिए हमारे पास PV जो है वो K हो चुका है, कांस्टेंट हो चुका है। और यहां से हम प्रेशर की रिलेशन निकाल सकते हैं, प्रेशर is by V। देखो V हम नीचे ले गए, pressure is K by V। तो अब हम pressure is equal to K by V यहां पर सब्सटीट्यूट कर सकते हैं। देखो यहां पर P की जगह पर, ठीक है, क्योंकि P हमने रिप्लेस करना है, P को हमने इन टर्म्स ऑफ V लेकर आना है। क्यों? क्योंकि हमारी integration with respect to V है और P जैसे मैंने पहले बताया is depending upon V volume, तो P को हमने V की टर्म में लिख दिया। अब हम क्या करेंगे, P is equal to K by V यहां पर सब्सटीट्यूट कर देंगे और इंटीग्रेशन कर देंगे। तो देखिए W1 to 2, 1 to 2 process में कितना close system work transfer हुआ, इंटीग्रेशन V1 से V2 limits के साथ PdV, ठीक है, और P की जगह हम क्या लिख रहे हैं अब, K by V, ठीक है, K by V, इस चीज की हम इंटीग्रेशन करेंगे विद रिस्पेक्ट टू V। आ गया होगा आपको समझ में। अब K क्या है, K हमने पहले ही बोल दिया, K तो कांस्टेंट है, अगर K constant है that can be taken outside of integral sign, so therefore it is equal to K integration V1 से V2 limits के साथ dV by V, that means 1 by V की integration, which is further equal to K log natural log of V, ठीक है जी, with the limits V1 से V2, ठीक है जी, 1 बाई V की integration with respect to V is natural log of V। तो आगे देखिए, इसको मैं इधर ले आता हूं, W1 to 2 यानी प्रोसेस में work transfer कितना हुआ फिर, that is K natural log of V, और लिमिट्स जब आप डाल दोगे ये क्या बनेगा, नेचुरल लॉग ऑफ V2, ठीक है, minus natural log of V1, upper limit minus lower limit, ठीक है, and this is equal to K natural log of V2 by V1, ठीक है जी, क्योंकि log A minus log B क्या होता है, log of A by B, which is further now equal to, अब देखिए K क्या है, ये वाला K, ये K है PV के बराबर, तो यहां पे हम सब्सटीट्यूट कर देते हैं PV natural log of V2 by V1, ठीक है जी। तो ये हमारे पास वर्क का फॉर्मूला आ गया 1 से 2 प्रोसेस में। तो ये हमने यहां पर लिख दिया work 1 to 2 is K natural log V2 by V1, या आप कह दो PV natural log V2 by V1, ठीक है। अच्छा, अब मैंने आपको बताया PV is equal to MRT, क्योंकि हमने आइडियल गैस ली है और MRT सारा का सारा कांस्टेंट है इस केस में, कांस्टेंट टेम्परेचर प्रोसेस में, ठीक है ना जी। अच्छा, अब इसमें देखो अगर हम स्टेट 1 के ऊपर अप्लाई करें इस इक्वेशन को तो हमारे पास क्या बनेगा फिर, P1 V1 is equal to constant, तो कांस्टेंट है, इसको K ही रहने दो, K K1 K2 ऐसे तो होगा नहीं क्योंकि वो तो कांस्टेंट है। अच्छा, अगर टू स्टेट के ऊपर अप्लाई करें तो क्या बनेगा, P2 V2 is equal to again K।
ठीक है, ये हम यहां से निकाल सकते हैं। अच्छा, यहां देखिए फिर हमने यहां पे K की वैल्यू सब्स्टिट्यूट की है PV, इसका मतलब K क्या है, P1 V1 ले लीजिए या P2 V2 ले लीजिए, ठीक है ना। ऐसा नहीं करना कि K is equal to P1 V2 या P2 V1, ऐसा नहीं करना। किसी एक ही स्टेट का प्रेशर उसी स्टेट का वॉल्यूम, बस वो आपने प्रोडक्ट टर्म यहां पर लेनी है, ठीक है। So K is equal to PV, which PV, या P1 V1 या P2 V2। तो देखिए जरा एंड में ध्यान से, वर्क 1 to 2 क्या होगा फिर PV, कौन सा PV, या P1 V1 का product log V2 by V1 या P2 V2 का प्रोडक्ट log V2 by V1। और चाहे P1 V1 बोल दो या P2 V2 बोल दो, दोनों ही K के बराबर हैं। और K क्या है, MRT, तो यहां मैंने लिख दिया MRT क्योंकि T तो कांस्टेंट ही है पूरी प्रोसेस में, T is equal to constant. तो आप कोई भी फॉर्मूला लगा सकते हो, आपके पास work transfer की वैल्यू आ सकती है। सो बहुत इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिए। और लास्ट में एक चीज और ध्यान दीजिए, यहां पर रेशियो आपके पास आ रही है V2 by V1 की, ठीक है। यहां पर देखिए दोनों ही K के बराबर है, P1 V1 is equal to P2 V2, इसका मतलब है P1 V1 is equal to P2 V2, दोनों बराबर हैं, ठीक है। और यहां से आपके पास V2 by V1 की रेशियो क्या बनती है, P1 by P2, उल्टा आ रहा है, V2 by V1 is equal to P1 by P2, ठीक है। तो इस रिलेशन को भी आप याद रखिए इस प्रोसेस में। यहां पर V2 by V1 की जो रेशियो है उसकी जगह हम P1 by P2 भी पुट कर सकते हैं, सिर्फ इस प्रोसेस के लिए। कौन सी प्रोसेस के लिए, Constant Temperature process के लिए। तो याद रखिए ये फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट बनता है work transfer के लिए in case of closed system constant temperature process. इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर नंबर 20 में मैं आपसे मिलूंगा एडियाबैटिक प्रोसेस के साथ, जो रहेगी हमारी फोर्थ प्रोसेस। तीन प्रोसेसेस हो चुकी हैं और फोर्थ प्रोसेस में हम क्लोज सिस्टम work transfer को देखेंगे। Till then thank you very much, take care.